हम बात कर रहे हैं IFCI की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो पाँच परसेंट की गिरावट के साथ स्टॉक में क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। अगेन यहाँ हमको लोअर सर्किट देखने के लिए मिला था। इससे पहले वीडियो में हमने जब गिरावट दिखाई थी, डिस्कस किया था 64 के सपोर्ट लेवल को, क्योंकि यहाँ पर हमको स्टॉक इससे पहले जब अप ट्रेंड में था तो उस वक्त रिजेक्शन फेस करता हुआ नज़र आ रहा था 64 के लेवल पर। हम देख सकते हैं, इसीलिए इसको सपोर्ट के तौर पर डिस्कस किया था। और इसको ब्रेकडाउन कर जाता है तो अगले भी सपोर्ट को हमने डिस्कस किया था। और हम देख सकते हैं स्टॉक 64 के लेवल को सपोर्ट को जो ब्रेकडाउन करता हुआ नज़र आया, हमको बड़ा सेलिंग देखने के लिए मिला, जिसकी वजह से सपोर्ट जो है वो ब्रेकडाउन होता हुआ नज़र आया। तभी स्टॉक इस वक्त गिरावट में है, तो आप अगला जो सपोर्ट बनने वाला है ये जो लो है, जहाँ से स्टॉक सपोर्ट लेता लेकर हमको बाउंस बैक दिखाया था, 60 का लेवल नेक्स्ट सपोर्ट लेवल बनेगा और इसको ब्रेकडाउन कर जाता है तो 54 का लेवल, जहाँ से हमको स्टॉक अगेन सपोर्ट लेता हुआ नजर आता है। जब अप ट्रेंड में था उस वक्त 54 का लेवल है, आखिरी सपोर्ट है और तगड़ा सपोर्ट है, सबसे आखिरी सपोर्ट। इसको ब्रेकडाउन कर जाता है तो फिर वैसे कंडीशन में 40 तक की भी हमको गिरावट इसमें देखने के लिए मिल सकती है। आने वाले ट्रेडिंग में हमको डे में हमको 64 या 64 50 तक का जंप देखने के लिए मिल सकता है, जहां से स्टॉक ने हमको रिजेक्शन फेस करता हुआ नज़र आया था। 64 या 64 तक का, 64 40 50 तक का जंप देखने के लिए मिल सकता है। यहाँ से आगे ना अगर गिरावट आती है तो स्टॉक इस लो को ब्रेकआउट डाउन करता हुआ नज़र आ सकता है। तो अभी थोड़ा सा इंतज़ार करना ही ठीक रहेगा स्टॉक को 64 के लेवल को ब्रेकआउट करके सस्टेन होने का, या तो 60 के ऊपर भी स्टॉक सस्टेन हो जाता है तो वैसे कंडीशन में बाउंस बैक बनने के चांस बनते हुए नज़र आ सकते हैं।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो जो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।